सभी साथियों को नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Extraordinary leave यानी कि eol के बारे में। eol के क्या प्रोविजंस हैं, क्या ड्यूरेशंस हैं, क्या कंडीशंस हैं और उसके क्या इम्प्लीकेशंस हैं, इन बातों पर चर्चा की जाएगी। तो आइए देखते हैं। साथियों, Extraordinary leave यानी कि EOL central civil services leave rules 1972 के रूल 32 के अंदर डिस्क्राइब की गई हैं। जो रूल 32 है सीसीएस leave rules 1972 का, ये Extraordinary leave यानी कि eol के बारे में है। अब इसमें क्या-क्या प्रोविजंस हैं उनको हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं ग्रांट ऑफ eol, यानी कि eol किन सिचुएशंस में, किन कंडीशंस में ग्रांट की जाती है। तो इसके लिए जो रूल 32 का सब रूल 1 है, ये इसके बारे में बताता है कि जो Extraordinary leave है ये किसी भी गवर्नमेंट सर्वेंट को ग्रांट की जाएगी केवल स्पेशल सर्कमस्टांसेस में। कुछ विशेष इवेंट्स अगर गवर्नमेंट सर्वेंट की लाइफ में होते हैं, उन स्पेशल सर्कमस्टांसेस में ही eol को ग्रांट किया जाएगा, अदरवाइज eol को ग्रांट नहीं किया जाएगा। इसमें जो चीज़ें दी गई हैं उसमें दो पॉइंट दिए गए हैं। पहला तो पॉइंट है कि अगर कोई एम्प्लॉय के पास अदर leave अवेलेबल ही ना हो तो एम्प्लॉय को Extraordinary leave ग्रांट की जाएगी। दूसरी कंडीशन इसमें है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय के पास अगर दूसरी लीव्स अवेलेबल हैं और गवर्नमेंट एम्प्लॉय राइटिंग में ये अप्लाई करता है कि मुझे Extraordinary leave दी जाए, तब वो उसको ग्रांट की जाएँगी। तो कुल मिलाकर के ये दो कंडीशन है। इसमें यहाँ पर खास ध्यान रखने वाली बात ये है कि जो eol है ये वॉलेंट्री रिटायरमेंट में जो नोटिस पीरियड होता है, जब कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय वॉलेंट्री रिटायरमेंट के लिए अपना नोटिस देता है, 3 मंथ नोटिस उसको देना होता है, उस नोटिस पीरियड के ड्यूरेशन में eol के लिए अप्लाई नहीं कर सकता है, उसके लिए वो एलिजिबल नहीं होता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ कि इस channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और notification के लिए Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें। चलिए आगे देखते हैं। साथियों, अब हम देखते हैं ड्यूरेशन ऑफ eol। इसके अंदर एम्प्लॉयज की दो कैटेगरी रखी गई हैं। पहली कैटेगरी में है परमानेंट गवर्नमेंट सर्वेंट्स। इसके लिए leave rules में रूल 12 का पार्ट 1 है कि इसमें कितने ड्यूरेशन की दी जाएगी और इसमें प्रोविजन दिया गया है कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम किसी भी प्रकार की leave, any kind of leave, वो केवल 5 साल के लिए ही दी जाएगी एक स्पेल में। यानी कि कॉन्टिन्यूस पीरियड जो होगा किसी भी प्रकार की leave का वो मैक्सिमम 5 साल हो सकता है। यही जो कंडीशन है ये eol पर भी लागू होती है। eol भी मैक्सिमम 5 साल के लिए एक सिंगल स्पेल में ग्रांट की जा सकती है। इसी के साथ साथ रूल 12(2 में प्रोविजन दिया गया है कि अगर ड्यूटी से कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय एब्सेंट रहता है 5 साल से ज़्यादा, तो रूल के अकॉर्डिंग ऐसा माना जाएगा कि जो गवर्नमेंट सर्वेंट है ये रिजाइन कर चुका है गवर्नमेंट सर्विस से। अब हम देखते हैं कि जो टेम्पोरेरी गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं उनके लिए क्या प्रोविजंस हैं। इसके लिए जो प्रोविजन दिए गए हैं वो रूल 32 के पार्ट 2 में दिए गए हैं। टेम्परेरी गवर्नमेंट सर्वेंट्स वो हैं जो या तो प्रोबेशन में हैं या जो टेम्परेरी पोस्ट के अगेंस्ट हुए हैं, अभी तक वो परमानेंट नहीं हुए हैं, उसके लिए जो प्रोविजंस हैं वो रूल 32 के पार्ट 2 में हैं। इसमें अब हम देखते हैं कि जो क्या-क्या प्रोविज़न है। सबसे पहला जो प्रोविज़न है इसमें पार्ट ए में दिया गया है कि इसमें जो ड्यूरेशन ऑफ eol है वो 3 मंथ्स का रहेगा। 3 मंथ के ड्यूरेशन के लिए अगर eol को अप्लाई किया जाता है, ये किसी भी पर्पज़ के लिए किया जा सकता है, इसमें कोई पर्टिकुलर डिफाइन नहीं है कि 3 मंथ की eol किस पर्पज़ के लिए दी जाएगी। एम्प्लॉय चाहे मेडिकल ग्राउंड पे ले या प्राइवेट अफेयर्स पे ले, इसको अवेल कर सकता है। इसमें जो लेंथ ऑफ सर्विस है ये भी एप्लीकेबल नहीं है कि एम्प्लॉय ने कितनी सर्विस को अभी तक कर लिया है, इसकी कोई कंडीशन इसमें नहीं लगाई गई है और कोई अदर रिक्वायरमेंट भी इस 3 मंथ पीरियड की eol के लिए नहीं है। इसके पार्ट बी में दिया गया है कि अगर एम्प्लॉय 3 मंथ से ज़्यादा और 6 मंथ तक की अगर eol को सैंक्शन कराना चाहता है तो ये केवल मेडिकल बेस पर ही ग्रांट की जाएगी और इसके लिए कंडीशन दी गई है कि जो रेगुलर सर्विस है वो 1 ईयर की हो जानी चाहिए और इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो है मेडिकल सर्टिफिकेट की। मेडिकल सर्टिफिकेट एम्प्लॉय को जमा करना होगा, उसके बेस पर ही मेडिकल ग्राउंड पर 6 मंथ तक की जो eol है उसके लिए वो अप्लाई कर सकता है और इसके लिए 1 साल की रेगुलर सर्विस का होना जरूरी है। इसका जो पार्ट सी है इसको डिलीट कर दिया गया है। पार्ट डी में जो eol का पीरियड है वो है 18 मंथ का। 18 मंथ यानी कि 1.5 साल की जो eol की एप्लीकेशन है वो केवल मेडिकल बेस पर ही दी जा सकती है और इसके लिए जो रेगुलर सर्विस का पीरियड है वो 1 साल का है। इसमें जो सबसे पहली कंडीशन है वो पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस यानी कि टीबी की है, जो कि किसी रिकॉग्नाइज सैनिटोरियम में इलाज करा रहा है, तब ये 18 मंथ की eol के लिए अप्लाई एम्प्लॉय कर सकता है। दूसरी कंडीशन में दिया गया है कि ये जो टीबी है इसको अगर वो अपने घर पे रह के इलाज करवा रहा है एट हिज रेजिडेंस, तब भी ये 18 मंथ की eol को लिए एम्प्लॉय अप्लाई कर सकता है। लेकिन इसमें कंडीशन है कि जो ट्यूबरक्लोसिस का स्पेशलिस्ट डॉक्टर है उसके एक सर्टिफिकेट को साइन करा करके एम्प्लॉय जमा कराएगा कि वो उसके अंडर इस ट्रीटमेंट को अपने घर पे रह के करा रहा है। और इसी के साथ साथ वो स्पेशलिस्ट एक और सर्टिफिकेट भी देगा कि जो एम्प्लॉय इस टीबी से प्रभावित है उसके जो चांस ऑफ रिकवरी हैं on the expiry of leave ये रीजनेबल हैं, यानी कि वो सर्टिफाई करे कि इस ट्रीटमेंट के बाद एम्प्लॉय पूरी तरह से इस बीमारी से ठीक हो जाएगा।
इसमें तीसरी कंडीशन दी गई है लेप्रोसी की। लेप्रोसी जो कि किसी रिकॉग्नाइज्ड लेप्रोसी इंस्टीट्यूशन में की जा रही है या लेप्रोसी हॉस्पिटल से इलाज कराया जा रहा है तो भी एम्प्लॉय इसके लिए 18 मंथ की eol के लिए अप्लाई कर सकता है। चौथी कंडीशन इसमें दी गई है कैंसर या मेंटल इलनेस की डिजीज़ के रिलेशन में अगर वो ट्रीटमेंट किसी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन या हॉस्पिटल से हो रहा है तो एम्प्लॉय 18 महीने की eol के लिए अप्लाई कर सकता है। इस रूल का जो पार्ट ई है, इसमें 24 मंथ्स की eol का प्रोविज़न दिया गया है और इसके लिए जो पर्पज़ है वो है हायर स्टडीज़ का। इसके लिए जो सर्विस की कंडीशन है रेगुलर सर्विस की, वो तीन साल की है। यानी कि एम्प्लॉय अगर तीन साल की रेगुलर सर्विस को कंप्लीट कर लेता है तो वो हायर स्टडीज़ के लिए दो साल की eol के लिए अप्लाई कर सकता है। इसमें कंडीशन दी गई है कि ये सर्टिफिकेट जमा कराना होगा कि ये जो हायर स्टडी की जा रही है एम्प्लॉय के द्वारा, ये पब्लिक इंटरेस्ट में की जा रही है। इसी पार्ट ई के रिलेशन में एक रूल है, रूल 32 का पार्ट थ्री, जिसमें ये कंडीशन दी गई है कि अगर एम्प्लॉय दो साल की eol के लिए अप्लाई करता है हायर स्टडीज़ के लिए, तो वो एक बॉन्ड फॉर्म सिक्स के अंदर भर के एक अंडरटेकिंग फिल करेगा कि अगर वो इस दो साल के पीरियड के बाद ड्यूटी पर रिटर्न नहीं होता है, ड्यूटी ज्वाइन नहीं करता है, या वो गवर्नमेंट सर्विस को क्विट कर देता है अपनी इस eol के पीरियड के ख़त्म होने के तीन साल के अंदर अंदर, यानी कि दो साल का जो पीरियड है इस हायर स्टडीज़ के लिए वो उसने पूरा कर लिया, अपनी ड्यूटी को ज्वाइन कर लिया, ज्वाइन करने से तीन साल के अंदर अंदर अगर एम्प्लॉय रिज़ाइन कर देता है, सर्विस को क्विट कर देता है, या फिर वो ड्यूटी को ज्वाइन ही नहीं करता है दो साल का पीरियड होने के बाद, इस हायर स्टडीज़ के लिए गवर्नमेंट ने अगर कोई एक्सपेंडिचर किया है या किसी और इंस्टीट्यूशन द्वारा ये एक्सपेंडिचर किया गया है, तो वो सारा जो एक्सपेंडिचर है, चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से हुआ है या उसके बेस पर किसी एजेंसी के द्वारा हुआ है, उसको विद इंटरेस्ट रिफंड करना होगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय को। इसी के साथ साथ एम्प्लॉय फॉर्म सिक्स में जो बॉन्ड फिल करेगा उसमें दो श्योरिटीज दी जाएँगी और वो जो दो श्योरिटीज हैं वो दो परमानेंट गवर्नमेंट सर्वेंट होने चाहिए जिनका स्टेटस या तो एप्लीकेशन देने वाले गवर्नमेंट एम्प्लॉय के इक्वल का हो या फिर उससे हायर हो। साथियों, रूल 32 के जो सब रूल 4 है ये शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स से रिलेटेड है। ये जो दो कैटेगरीज हैं, अगर ये किसी प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग का कोर्स कर रही हैं, कोई एग्जाम देना है हायर पोस्ट के लिए, यूपीएससी के लिए और सिमिलर कोई पोस्ट के लिए, तो उसके लिए गवर्नमेंट द्वारा जो ट्रेनिंग कोर्स चलाए जा रहे हैं उन सेंटर्स पर जो गवर्नमेंट ने नोटिफाइड किए हैं, वहाँ पर अगर ये ट्रेनिंग ले रहे हैं तो इसके लिए भी वो रूल टू के अंदर जो ऊपर टेबल दिखाई गई है उसमें अपनी eol के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये स्पेशल प्रोविजंस केवल शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के जो government employees हैं उनके लिए किया गया है। साथियों, रूल 32 का जो सब रूल 5 है ये एक्सप्लेन करता है कि अगर Extraordinary leave के दो स्पेल हो जाते हैं, दो बार ये Extraordinary leave ली जा रही है एम्प्लॉय के द्वारा और उनका जो बीच का पीरियड है दो eol के बीच में अगर वो अदर काइंड की leave ले लेता है तो इसको एक कंटिन्यूअस Extraordinary leave माना जाएगा। इनको दो स्पेल को अलग-अलग नहीं लिया जाएगा। बीच की जो leave हैं, चाहे वो उसने eol ले ली हैं या मेडिकल ले ली हैं या एचपीएल ले ली हैं, इन सबको कंबाइन करके एक सिंगल। साथियों, रूल 32 का जो पार्ट 6 है इसमें कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हैं उनको ये पावर दी गई है कि अगर कोई एम्प्लॉय अपनी ड्यूटी से एब्सेंट हो जाता है बगैर किसी leave के, एम्प्लॉय ने कोई leave सैंक्शन नहीं कराई है और वो किन्हीं कारणों से अपनी ड्यूटी पर नहीं आ पा रहा है, ड्यूटी से एब्सेंट रहता है, तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट होता है उसको ये पावर है कि इस पीरियड को, जो पीरियड ऑफ एब्सेंस है, इसको वो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से Extraordinary leave में सैंक्शन कर दें। साथियों, अब हम देखते हैं कि अगर एम्प्लॉय ये eol यानी कि Extraordinary leave को सैंक्शन करा लेता है, अवेल करता है, तो इसका Increment के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है। इस इफेक्ट से रिलेटेड एक ओएम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इश्यू किया है 2 जुलाई 2010 को। इस ओएम को डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप इस ओएम को डाउनलोड कर सकते हैं। इस ओएम में क्लैरिफाई किया गया है कि अगर कोई एम्प्लॉय मेडिकल ग्राउंड के अलावा किसी और ग्राउंड पर eol को सैंक्शन कराता है और 1 जुलाई, जो पिछले साल की 1 जुलाई है, और इस साल की 30 जून तक जो पीरियड है वो 6 महीने से कम का रहता है, तो इसका इफेक्ट एम्प्लॉय के Increment पर आएगा और एम्प्लॉय का Increment पोस्टपोन कर दिया जाएगा first July of next year के लिए। अब हम उस प्रोविजन को देखते हैं जिसमें eol का Pension या Increment के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है, वो कौन सी कंडीशन है। इन कंडीशंस को क्लैरिफाई किया गया है एक ओएम के माध्यम से जो कि 18 फरवरी 1986 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इशू किया था। इस ओएम में वो कंडीशंस दी गई हैं जब एम्प्लॉय की eol पीरियड का उसकी qualifying service जो Pension के लिए होती है या उसके Increment के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है। इस ओएम में जो पहली कंडीशन दी गई है वो है कि अगर एम्प्लॉय किसी भी सिविल कॉमोशन यानी कि जो सिविल डिस्टरबेंस हो जाता है, दंगे हो गए हैं, कहीं पर भूकंप आ गया है या और कोई सिमिलर टाइप की सिचुएशन हो गई है जिसके कारण एम्प्लॉय या तो ज्वाइन नहीं कर पा रहा है ड्यूटी को या रिजॉइन नहीं कर पा रहा है किसी leave के बाद, तो उस कंडीशन में जो eol ग्रांट की जाती है उसका qualifying service जो Pension के लिए है और जो Increment के लिए qualifying service काउंट की जाती है एक साल की, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा और गवर्नमेंट सर्वेंट को Increment भी दिया जाएगा इस पीरियड के लिए और उसकी इस पीरियड की सर्विस को qualifying service भी माना जाएगा Pension की कैलकुलेशन के लिए। इसी OM में दूसरी कंडीशन दी गई है कि अगर गवर्नमेंट सर्वेंट को higher technical and scientific studies के लिए eol ग्रांट की जाती है, यानी कि एम्प्लॉय अगर कोई हायर टेक्निकल एजुकेशन या हायर साइंटिफिक स्टडीज़ करना चाहता है, उसके लिए गवर्नमेंट सर्वेंट को eol ग्रांट की गई हैं, उन eol पीरियड का भी qualifying service, चाहे वो Pension के लिए हो चाहे वो Increment के लिए हो, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होता है। दोनों ही केसेस में eol के पीरियड को qualifying service माना जाएगा अगर वो higher technical and scientific studies के लिए अप्लाई किया है एम्प्लॉय ने और उसको ग्रांट किया गया है हायर अथॉरिटी के द्वारा। आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और eol से रिलेटेड जो क्वेरीज आपकी रही होंगी उनका समाधान करने में ये ज़रूर सफल सिद्ध हुई होगी। फिर भी अगर eol से रिलेटेड आपके मन में कोई क्वेरीज हैं तो उसको नीचे comment सेक्शन में ज़रूर लिखें, उन सभी क्वेरीज को आंसर करने का प्रयास किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। आपके जो लाइक्स हैं और जो कमेंट्स हैं वो यूट्यूब channel की ग्रोथ के लिए बड़े ज़रूरी होते हैं और उसमें आप अपना योगदान ज़रूर दें। आपने अगर अभी तक इस channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और notification आपको सबसे पहले मिलते रहें उसके लिए Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें। बहुत कम लोगों ने Bell Icon को प्रेस कर रखा है, जो सब्सक्राइब कर चुके हैं वो भी इसके Bell Icon को प्रेस ज़रूर कर लें। और इस वीडियो को आपने अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। नमस्कार।